प्रभु येशु कहते है, स्वर्ग से उत्री हुई रोटी मैं हूँ क्रिस्त में प्यारे भायों तथा बहनों पिछले इत्वार प्रभु येशु ने लोगों से कहा हम सबों के जीवन का एक मात्र लक्ष है हम सबों के जीवन का एक मात्र फर्ज है कि हम सब ईश्वर की इच्छा पूरी करे तब लोगों ने प्रभु येशु से कहा गुरु जी हमें ईश्वर की इच्छा से अवगत कराईए हमें ईश्वर की इच्छा से परिचित कराईए तब प्रभु येशु ने लोगों से कहा ईश्वर की इच्छा यही है कि जिससे ईश्वर ने भेजा है उसमें आप सब विश्वास करें तब लोगों ने प्रभु येशु से कहा हम आप में विश्वास करने के लिए तयार है लेकिन उसके लिए आपको एक महान चमतकार करना होगा और प्रभु येशु ने लोगों को जवाब देते हुए कहा मैं आप सबो के लिए रोटी बन जाऊंगा जब लोगों ने इस अजीब जवाब को सुना शायद जिसकी उन्होंने कभी उमीद नहीं की थी तब लोग धीरे धीरे प्रभु येशु से दूर होने लगे धीरे धीरे उन्होंने प्रभु येशु को छोड़ दिया क्या प्रभु येशु ने जो कहा था वो गलत था बिलकुल नहीं प्रभु येसु ने जो भी कहा था वो सच था फिर लोग प्रभु येसु से क्यों दूर हुए क्योंकि प्रभु येसु ने जो कहा था वो उनके समझ के परे था अब इसे ध्यान से सुनिये एक बच्चा अपनी मा के गर्भ में अपनी मा के कोख में नव महने रहता है जब वह अपनी मा के गर्भ में रहता है तो उसका भोजन क्या होता है उसका आहार क्या होता है उसका भोजन होता है अपनी मा का खून अपनी मा का लहू अपनी मा का जो खून है उसे उसको सक्त जरुवत होती है अगर उसे अपनी मा के गर्भ में जीवित रहना है इसलिए डॉक्टर्स भी हर गर्भवती महिला को यही सलाहा देते हैं यही नसीहत देते हैं कि आपको अच्छा भोजन करना अनिवारिय है आपको अच्छा आहार ग्रहन करना जरूरी है अगर आपके शरीर में खून की कमी होगी तो उसका असर आपके बच्चे पर होगा तो अगर आप अपने बच्चे को अपने गर्भ में सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आपके शरीर में खून की कमी नहीं होनी चाहिए जब वही बच्चा इस धर्ती पर जनम लेता है तो कम से कम एक साल उसका आहार उसका भोजन क्या होता है अपनी मा का दूद प्यारे भाईयो तथा बेहनो अब मैं आपको एक महतोपूर्ण सवाल पुछना चाहता हूँ यह जो नन्ना सा बच्चा है एक साल दो सार या तीन साल का बच्चा जो है यह बच्चा इस धर्ती पर किस पर सबसे ज़्यादा विश्वास रखता है अच्चा होता है उसका सबसे ज़्यादा विश्वास अपनी मा पर होता है क्यों क्योंकि उसकी रोटी कौन होती है उसकी रोटी उसकी मा होती है उसका भोजन उसकी मा होती है हाँ प्यारे भायुत था बेहनों इश्वर ने हर मा को इस संसार में रोटी बनकर भेजा है और यह मा जो एक रोटी है प्रतिदिन अपने बच्चे के खातिर उसे सुरक्षित रखने के खातिर उसका भविश्य बनाने के खातिर उज्वल करने के खातिर प्रतिदिन तूट जाती है रोटी के समान तूट जाती है हाँ प्यारे भायो तो था बहनो ठीक उसी प्रकार पिता इश्वर अपने एक लोते पुत्र प्रभु येशु को इस संसार में रोटी बन कर भेशते है इसलिए आज के सु समाचार में प्रभु येशु कहते है मैं स्वर्ग से उत्री हुई रोटी हूँ और यहाँ रोटी पवित्र यूकरिस्त में हम सबों के लिए प्रतिदिन उपलब्द रहती है यहाँ रोटी कुरूस पर हमें पापों के मुक्ति दिलाने के लिए तोट गई है और आज इस रोती को इस प्रभु येशु को अगर हमें हमारे शरीर में हमारे मन में ग्रहन करना है तो जैसे हमें आज के दुसरे पार्ट में बताया गया है सबसे पहले हमें हमारा मन शुद्ध करना होगा यानि अगर हमारे मन में कोई इर्षा है कोई द्वैश है कोई घुसा है कोई ग्रणा है उससे निकाल कर फेक देना है और अपने आपको शुद्ध करना है ताकि हम शुद्ध मन से इस पवित्र रोटी को अपने अंदर ग्रहन करें और एक और बात यह पवित्र रोटी ग्रहन करने के बाद जब हम वापस घर जाएंगे तो हमें एक दुसरों के खातिर रोटी बन कर जीना है आमेन झाल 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 है आमेने शोड़ी बना झाल कर जीना है। झाल झाल